अध्याय बाईस हे भाईयो और पितरो मेरा प्रत्युत्तर सुनो जो मैं अब तुम्हारे सामने कहता हूँ वे ये सुनकर के वो हमसे इबरानी भाशा में बोलता है और भी चुप रहें तब उसने कहा मैं तो यहुदी मनुश्य हूँ जो किली किया के तरसुस में जन्मा परन्तु इस नगर में गमलीयल के पाउं के पास बैठकर पढ़ाया गया और बाब दादों की वेवस्था की ठीक रीती पर सिखाया गया और परमेश्वर के लिए ऐसी धुन लगाए था जैसे तुम सवाज लगाए हो और मैंने पुरुश और इस्त्री तोनों को बांद बांद कर और बंदी ग्रही में डाल डाल कर इस पंत को यहां तक सताया कि उन्हें मरवा भी डाला इस बात के लिए महा याजाक और सब पुरन ये गवाँ हैं कि उनमें से मैं भाईयों के नाम पर चुठियां लेकर दमिश्क को चला जा रहा था कि जो वहां हों उन्हें भी दंड दिलाने के लिए बांद कर यरुशलेम मिलाऊं जब मैं चलते चलते दमिश्क के निकट पहुँचा तो ऐसा हुआ कि दोपहर के लगभगे का एक एक बड़ी जियोती आकाश से मेरे चारो उर्चमकी और मैं भूमी पर गिर पड़ा और ये शब्द सुना हे शाउल, हे शाउल, तु मुझे क्यों सताता है मैंने उत्तर दिया, हे प्रभू, तु कौन है उसने मुझे से कहा, मैं यिशू नासरी हूँ, जिसे तु सताता है और मेरे साथियों ने जियोती तु देखी, परंतु जो मुझे से बोलता था, उसका शब्द ना सुना तब मैंने कहा, हे प्रभू, मैं क्या करूँ ना दिया, तो मैं अपने साथियों के हाथ पकड़े हुए दमिश्क में आया हनन यहा नाम का व्यवस्था के अनुसार एक भक्त मनुश्य, जो महां के रहने वाले सब यहूदियों में सुनान था मेरे पास आया और खड़ा होकर मुझसे कहा, हे भाई शाओ, फिर देखने लग, उसी खड़ी मेरे नेत्र खुल गए और मैंने उसे देखा तब उसने कहा, हमारे बादों के परमेश्वर ने तुझे इसलिए ठहराया है कि तू उसकी इच्छा को जाने और उस धर्मी को देखे, और उसके मुझसे बाते सुने, क्योंकि तू उसकी ओड़ से सब मनुश्यों के सामने उन बातों का गवा होगा, जो तूने देखी और सुनी है, अब क्यों देर करता है, उट, वप्तिसमा ले, और उसका नाम लेकर अपने पापों को धोडाल, जल्दी करके यरुश्लेम से जट निकल जा, क्योंकि वे मेरे विशे में तेरी गवाही ना मानेंगे, मैंने कहा, हे प्रभू, वे तो आप जानते हैं, कि मैं तुझ पर विश्वास करने वालों को बंदी ग्रीह में डालता, और जगे जगे आराध नाले में पिटवाता थ जब तेरे गवाह इस ठिफनुस का लोहू बहाया जा रहा था, तब मैं भी वहां खड़ा था, और इस बात में सहमत था, और उसके घातकों के कपड़ों की रखवाली करता था, और उसने मुझ से कहा, चला जा, क्योंकि मैं तुझे अन्ने जातियों के पास दूर दूर भे उसका जीवित रहना उचित रही, जब वे चिलाते और कपड़े भेंकते और आकाश में धूर उड़ाते थे, तो पल्टन के सुविदार ने कहा, कि इसे गड़ में ले जाओ, और गोड़े मार कर जाचो, कि मैं जानूं कि लोग किस कारण उसके विरोध में ऐसे चिला रहे जब उन्होंने उसे तस्मों से बांधा, तो पॉलुस ने उस सुविदार से जो पास खड़ा था, कहा, क्या ये उचित है, कि तुम्हे एक रोमी मनुष्य को और वो भी बिना दोशी ठहराय हुए कोड़े मारू, सुविदार ने ये सुनकर पल्टन के सरदार के पास जाकर कहा, तु ये क्या करता है, ये तो रोमी मनुष्य है, तब पल्टन के सरदार ने उसके पास आकर कहा, मुझे बता, क्या तु रोमी है, उसने कहा, आँ, ये सुनकर पल्टन के सरदार ने कहा, कि मैंने रोमी होने का पड़ बहुत रुपे दे कर पाया है, पॉलुस ने कहा, म तुरंत उसके पास से हट गए और पल्टन का सरदार भी ये जानकर कि ये रोमी है और मैंने उसे बांधा है डर गया दूसरे दिन वो ठीक ठीक जानने की इच्छा से कि यहूदी उस पर क्यों दोश लगाते हैं उसके बंधन खोल दिये और महायाज को और सारी महासबा को इकठे होने की आग्या दी और पॉलुस को नीचे ले जाकर उनके सामने खड़ा कर दिया